नमस्कार, स्वागत है आपका Sansad TV पर। मैं हूं Manoj Verma और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Mudda AapKa. आज हम बात करेंगे लाभ के लोभ में फंसे हेमंत सोरेन की। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधानसभा सदस्यता पर संकट के बादल छाए हुए हैं। लाभ के पद के मामले में झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधानसभा सदस्यता खतरे में पड़ गई है। खनन लीज मामले में चुनाव आयोग ने राज्यपाल रमेश बैस को उनकी सदस्यता खत्म करने की सिफारिश कर दी, जिसके बाद झारखंड में सियासी सरगर्मी बढ़ गई है। हेमंत ने खनन का एक पट्टा कथित रूप से अपने नाम किया, जो कि कानून का उल्लंघन है। चुनाव आयोग का कहना है कि यह दोहरे पद के लाभ का मामला बनता है। क्या होता है लाभ का पद, क्यों फंसे हेमंत सोरेन, क्या है धारा नौ ए, क्या है जनप्रतिनिधित्व अधिनियम, लाभ के पद का क्या है इतिहास, आज इसी मुद्दे पे चर्चा करेंगे। चर्चा करने के लिए खास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। चुनाव पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त OP Rawat जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। OP Rawat जी, आपका स्वागत है Sansad TV पर। साथ ही हम बात करेंगे PRS के आउटरीच प्रमुख Chakshu Roy जी से। चक्षु जी, आपका भी स्वागत है Sansad TV पर। और वरिष्ठ पत्रकार Manish Anand जी हमारे साथ मौजूद हैं। मनीष जी, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है Sansad TV पर। मनीष जी, शुरुआत मैं आपसे करूंगा क्योंकि ये पूरा प्रकरण जो है वो लाभ के पद का मामला है, झारखंड की सियासत का है, खनन घोटाले का भी एक मामला इस पर बनता है। ये पूरा प्रकरण है क्या?
जी, जब 2018 में जब हेमंत सोरेन विपक्ष में थे तब रांची के पास एक खनन है, जो पत्थर का खनन है, पत्थर का स्टोन का माइनिंग है, उसका उन्होंने लीज़ लिया था।
जी
2021 में उसका रिन्यूअल होना था, वो हर एक समय पीरियड के बाद उसको रिन्यू करना पड़ता है। 2021 में उसका रिन्यूअल का टाइम आया और मुख्यमंत्री रहते हुए, और वो खनन का जो डिपार्टमेंट है वो भी इनके पास ही तब था 2021 में, और उस डिपार्टमेंट में रहते हुए उन्होंने वो रिन्यूएबल अपने नाम पे करवा लिया, जो कि उन, उनका पुराना ही लीज था। अब इसमें ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का मामला इसलिए बन जाता है क्योंकि आप उसी मंत्रालय के आप को अगवा कर रहे हैं, उस मंत्री उस मंत्रालय के आप मंत्री हैं, और जो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट ही इसकी मूल भावना है।
जी।
जो ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का जो भी मामला, जितने भी हमारे विधायिका में जो इसके उल्लेख हैं, वो ये कोशिश करता है कि अगर आप किसी बैकग्राउंड से आते हैं और आप उस डिपार्टमेंट को हेड कर रहे हैं तो उसका फ़ायदा आप ना उठाएं।
जी
तो इस वजह से हेमंत सोरेन फंस गए क्योंकि मंत्रालय ही उनके पास था। अगर और ये भी देखेंगे कि उनके जो पिता हैं शिबू सोरेन, उनका भी ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का मामला हुआ था, जब वो मुख्यमंत्री थे उनको भी इस्तीफा देना पड़ा था।
जी।
और आज की तारीख में अगर आप देखेंगे हेमंत सोरेन के परिवार में आ, उनकी पत्नी का भी नाम है जिन्होंने लैंड अलॉटमेंट करा रखा है, आ, भाइयों का भी नाम वहाँ पर आ रखा है ऐसे ऐसे मामलों में। तो ऐसे ऐसे कई मामले इनके पूरे परिवार में चल रहे हैं। और जो अभी इलेक्शन कमीशन में पहले बीजेपी के तरफ से कंप्लेन किया था, उसके ऊपर हेमंत सोरेन के लॉयर्स गए थे, वहाँ पर सुनवाई हुई और सारे प्रक्रिया को पूरा होने के बाद इनकी सिफारिश गवर्नर के पास गई है।
जी।
और इस जो भी इसमें जो प्रारूप है विधायिका का, इसमें गवर्नर के ऊपर राइट है कि वो, लेकिन गवर्नर बाउंड होते हैं इलेक्शन कमीशन के एडवाइस से, तो इलेक्शन कमीशन ने जो भी एडवाइस करा है वो गवर्नर को मानना पड़ेगा।
जी। जी आ, बिल्कुल, ये बात तो रही शिबू उनकी हेमंत सोरेन की और शिबू सोरेन की, किस तरह से जो परिवार है वो लाभ के पद के मामले में पहले से ही फंसता रहा है, एक इतिहास रहा है। सियासत है, सियासत अपनी जगह है, लेकिन लाभ का पद क्या होता है और इसमें कैसे फंस जाते हैं नेता। OP Rawat जी, मैं आपसे समझना चाहूंगा, धारा नौ ए क्या है और जनप्रतिनिधित्व अधिनियम जिसकी बात हम करते हैं, लाभ के पद की बात करते हैं, इससे आशय क्या है?
तो देखिए, दो तीन चीज़ें तो मनीष जी ने क्लियर कर दी हैं, लेकिन मैं और भी कुछ क्लियर करना चाहूँगा कि अभी किसी को ये नहीं पता कि इलेक्शन कमीशन ने क्या अनुशंसा की है, क्या ओपिनियन दी है।
जी। जी।
वो सीक्रेट ही रहती है जब तक कि माननीय राज्यपाल उस पर कोई फैसला नहीं कर देते हैं, तब तक वो पब्लिक डोमेन में नहीं आती है। इसलिए अभी नहीं कहा जा सकता कि चुनाव आयोग ने क्या सिफारिश की है, क्या ओपिनियन दी है इस मामले में।
जी।
दूसरा इसमें इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट ये है कि ये 2019 में हेमंत सोरेन जब चुने गए थे तब उनने अपने एफिडेविट में ये लीज डिक्लेयर की थी कि हमारे पास 0.88 एकड़ की जो अग्राम ब्लॉक है जहाँ पर ये स्थित है, वो ये लीज हमारे पास है, ये डिक्लेयर की थी उन्होंने। तीसरी चीज़ ये है कि जो लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन है, दो तरह के अधिनियम हैं, एक है लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम 1950 जो ज़्यादातर वोटर लिस्ट में एनरोलमेंट और उससे जुड़े हुए मुद्दों पर आधारित है, और दूसरा है लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन जिसमें सारी चुनावी प्रक्रिया और उसके बाद जो डिस्क्वालिफिकेशन और दूसरी चीज़ें हैं उन सबका एक्सपेंडिचर का अकाउंट्स वगैरह ये सब उसमें समाहित हैं।
जी। जी।
तो धारा नौ ए में ये प्रावधान है कि यदि कोई जनप्रतिनिधि जो एमएलए या एमपी है या उसको बनना चाहता है तो वो उस सरकार से, अगर राज्य में है तो राज्य सरकार से और केंद्र के लिए है तो केंद्र सरकार से, किसी भी तरह का कॉन्ट्रैक्ट सप्लाई या किसी काम करने का ये नहीं करेगा। और अगर वो किए हुए है और ऐसे में वो एमएलए एमपी चुना जाता है तो ये उसको डिस्क्वालीफाई करने के लिए पर्याप्त आधार है।
जी।
इस पर्टिकुलर केस में ये नहीं अभी पता है कि ये लीज जो माइनिंग की रिन्यू हुई है, जैसा मनीष जी ने कहा है, बिल्कुल सही कहा है कि ये रिन्यूअल का मामला था, 2021 में रिन्यू हुई है। ये लीज किसके नाम है? क्योंकि यदि इंडिविजुअली श्री हेमंत सोरेन के नाम है तब तो ये बिल्कुल प्रमाणित हो जाएगा कि ये धारा नौ ए के वायोलेशन में फंसे हुए हैं।
जी।
लेकिन अगर ये किसी कॉरपोरेट एंटिटी के नाम है, जैसे जनरली लोग करते हैं कि किसी भी तरह का बिजनेस या वो सब करने पर कॉरपोरेट एंटिटी या कंपनी या फर्म या कुछ बनाते हैं, तो उसमें क्या ओनरशिप उनकी है, ओनरशिप नहीं है तो क्या कंट्रोलिंग शेयर होल्डिंग उनकी है, ये सब चीज़ें देखी जाती हैं और इलेक्शन कमीशन इन सब एलिमेंट्स का पूरा विवेचन करके फिर अपनी ओपिनियन बनाकर राज्यपाल को या राष्ट्रपति को जैसा भी केस हो वहां भेजता है।
जी। जी।
और ये भी मनीष जी ने बिल्कुल सही कहा कि जो भी इलेक्शन कमीशन की ओपिनियन है, राज्यपाल या राष्ट्रपति जैसा भी केस हो, वो बाउंड है कि वो उसी के अनुसार कार्रवाई करेंगे, वो उसमें किसी भी तरह का फेरबदल नहीं कर सकेंगे।
जी। जी हाँ बिल्कुल। चुनाव आयोग ने क्या सिफारिश की है अभी ये सामने नहीं आया है, लेकिन फिर भी कई तरह के सवाल हैं। लाभ के पद का मामला है और लाभ के पद का मामला एक इसका इतिहास रहा है। आ, दिल्ली से लेकर जो राज्य विधानसभाएं हैं, जो राज्य सरकारें हैं, उनमें अक्सर लाभ के पद का मामला उठता रहा है। Chakshu Roy जी, लाभ के पद की बात अगर मैं करूं तो बात चाहे कांग्रेस की बड़ी नेता रही हैं, उनका नाम भी आया, सोनिया गांधी जी, उसके बाद जया बच्चन जी का भी एक मामला बना लाभ के पद का। राज्यों में हम देखते हैं इस प्रकार के कई मामले उभर के सामने आए हैं। उत्तर प्रदेश में कुछ साल पहले एक बीजेपी विधायक का नाम भी इसमें आया था। आप कैसे देखते हैं?
देखिए, अगर जब हम लाभ के पद की बात करते हैं तो हमें दो तीन चीज़ें समझ लेनी चाहिए। पहली चीज़ ये है कि जो हमारा संविधान है वो दो चीज़ें बताता है।
जी।
पहली चीज़ वो ये बताता है कि अगर आपको चुनाव लड़ना है संसद के लिए या विधानसभा के लिए तो आपकी कुछ क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। तो जैसे एक क्वालिफिकेशन ये है जो कि संविधान के अंदर लिखा हुआ है कि भाई आपको भारत का नागरिक होना चाहिए। लोकसभा के लिए, विधानसभा के लिए आपको 25 साल की उम्र होनी चाहिए।
जी।
उसके बाद संविधान क्या कहता है कि संविधान में जो चीज़ें लिखी हुई हैं वो तो करनी ही करनी है, बट संसद कुछ कानून भी बना सकती है जो कि ये बताएगा कि और क्वालिफिकेशन क्या हो। तो जैसे जो रिजर्व्ड कॉन्स्टिट्यूएंसीज होती हैं उसमें लिखा जाता है कि आपको इलेक्शन लड़ने के लिए आपको उस उस ग्रुप का पार्ट होना चाहिए।
जी।
अब बात आई लाभ के पद पर, तो संविधान ये भी कहता है कि कुछ चीज़ें हैं जो कि डिस्क्वालीफाई करती हैं आपको इलेक्शन लड़ने से, और अगर आप इलेक्शन लड़ के जीत जाते हैं तो कंटिन्यू एज अ मेंबर, ठीक है।
जी।
तो वो जो डिस्क्वालिफिकेशन है उसमें एक है ऑफिस ऑफ प्रॉफिट, और उसमें भी संविधान कहता है कि संसद कानून बना सकती है कि किन चीज़ों पर आपको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है।
तो संसद ने कानून बनाए हैं डिस्क्वालिफिकेशन के लिए। उन कानूनों में एक चीज़ है कि भाई आप करप्ट प्रैक्टिस करें तो आप डिस्क्वालीफाई होंगे, अगर आपके ऊपर डिसलॉयल्टी है गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ तो आप डिस्क्वालीफाई होंगे, आपके पास कुछ क्रिमिनल केस आपके ऊपर लगे हुए हैं जिस पर कि डिसीजन आ गया है तो आप डिस्क्वालीफाई होंगे। और फिर उसमें एक नाइन ए भी एक डिस्क्वालिफिकेशन है, और वो डिस्क्वालिफिकेशन ये है कि अगर आपके पास कोई सरकारी कॉन्ट्रैक्ट है तो भी आपकी विधानसभा या लोकसभा की सदस्यता रद्द करी जा सकती है।
जी।
अब हम लोग को ये समझ लेना चाहिए कि ये क्यों है लाभ का पद, इसमें ऐसी क्या गलत बात है कि इससे सदस्यता जाती है।
जी।
हमारा संविधान ये कहता है कि जब आप संसद सदस्य बनेंगे या विधानसभा सदस्य बनेंगे तो आप सरकार के ऊपर अंकुश रखेंगे, आप सरकार के ऊपर निगरानी रखेंगे। अगर आपके पास कोई सरकारी पद है, अगर आपके पास कोई लाभ का पद है जिसमें कि ऐसा हो सके कि सरकार आपके ऊपर दबाव डाल सके या फिर आप चाहें कि आप सरकार से कुछ ले सकें, तो आप अपना जो विधायी कार्रवाई है, विधायी जो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप वो पूरी तरह अच्छी तरह से नहीं कर पाएंगे।
जी।
तो इसीलिए ये डिस्क्वालिफिकेशन बनाया गया है ताकि आप अपनी जो विधायी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो अच्छी तरह से संपन्न कर सकें और ना सरकार आपके ऊपर दबाव डाल सके और ना आप सरकार से कुछ बेनिफिट ले पाएँ, ताकि अगर आपको सरकार से बेनिफिट मिल रहा है तो शायद आपको ये लगे कि भाई मैं सरकार की आलोचना नहीं कर सकता या सरकार पर अंकुश नहीं कर सकता।
जी।
तो ये कुछ बड़ी बड़ी चीज़ें हैं। अब आपने कुछ उल्लेख किए कि केसेस हुए हैं लाभ के पद के, काफ़ी सारे हुए हैं। जब मुझे याद है चौदहवीं लोकसभा थी तब लाभ के पद पे आ, आ, कुछ ऑफिसेस को प्रिवेंट करने के लिए कि भाई ये ऑफिसेस लाभ के पद के अंदर नहीं आते हैं, एक बिल लाया गया था, वो बिल आ, सदन से पास भी हुआ गया था, बट उसे उस वक्त आ, आ, जो राष्ट्रपति थे वो अब्दुल कलाम थे, उन्होंने उस बिल को वापस भेजा और उन्होंने कहा कि जिस तरह से ये आ, इस चीज़ लाभ के पद को कुछ जो नेशनल एडवाइजरी काउंसिल थे उसमें जो कुछ लाभ के पद को एक्सक्लूड करा गया था लाभ के पद से, उसका पास करना ठीक नहीं था, तो संसद को फिर से सोचने की ज़रूरत है।
जी, 2004 के आसपास की बात है।
हाँ, 2004-5 के आसपास की बात है जब चौदहवीं लोकसभा आई थी।
जी जी
और इन सभियों में एक चीज़ ये रही है कि जो लाभ के पद की परिभाषा है ना वो संविधान में है ना वो हमारे रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में है। बट कोर्ट्स ने क्या किया है कि इंटरप्रेट किया है कि भाई लाभ का पद क्या हो सकता है। तो उसमें ये देखा गया है कि भाई आपको क्या आ, क्या वो पद ऐसा है जिसमें कि सरकारी जो इंटरवेंशन है वो एकदम डायरेक्ट है, ठीक है, या फिर आपको बेनिफिट मिल रहा है और वो बेनिफिट सिर्फ पैसे का नहीं हो सकता है, सहूलियत का भी हो।
जी।
तो ये काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि लाभ के पद में आती हैं।
मनीष जी, क्या अलग अलग राज्यों के हिसाब से भी कोई परिभाषा है? क्योंकि मुझे याद आता है कि दिल्ली में जब शीला दीक्षित मुख्यमंत्री थीं तब कई सारे विधायक इसलिए फंस गए थे कि लाभ के पद का आरोप उन पर लगा था, एक साथ कई सारे सचिव बना दिए गए थे। आप कैसे देखते हैं इस पूरे मुद्दे को कि अलग अलग राज्यों में अलग अलग मुद्दे उछल उछल कर सामने आते हैं, जिसके चलते कोर्ट्स को भी दखल देना पड़ता है। कोर्ट भी कई बार इस चीज को लेकर परिभाषित कर चुके हैं। आप कैसे देखते हैं?
निश्चित रूप से सिर्फ दिल्ली में नहीं, महाराष्ट्र में भी ऐसा केसेस हुआ है। एक सीमा है कि जो केंद्र शासित राज्य हैं वहाँ की असेंबली में दस फीसदी जो एमएलए की संख्या है वही मंत्री बन सकते हैं। तो दिल्ली में विधानसभा में सत्तर एमएलए होते हैं तो सात मंत्री बन सकते हैं मुख्यमंत्री को मिला करके, मुख्यमंत्री और छः मंत्री। और अगर आपके पास तीस चालीस एमएलए हैं आपके पार्टी की रूलिंग पार्टी के पास, तो बाकी जो एमएलए रह जाते हैं उनको भी उम्मीद रहता है कि उन्हें भी कुछ किसी भी चीज़ से रिहेबिलिटेट किया जाए। तो शीला दीक्षित ने भी कुछ एमएलएज को पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बनाया था।
जी।
पार्लियामेंट्री सेक्रेटरी बनाया था तो उसमें कुछ पैसे अलग से सैलरी नहीं मिलता, लेकिन आपको ऑफिस मिलता है, स्टाफ मिलता है, गाड़ियाँ मिलती हैं और लगभग जूनियर मिनिस्टर का दर्जा मिलता है। तो महाराष्ट्र में भी ऐसे केस हुए थे, लगभग कैबिनेट मिनिस्टर का वहाँ पर दर्जा दिया गया था उनको। लेकिन बाद में महाराष्ट्र हाई कोर्ट ने बोला कि ये गलत है, आप ऐसे पोस्ट क्रिएट नहीं कर सकते हैं, ये ऑफिस ऑफ प्रॉफिट में आता है। ये निश्चित रूप से जो जो 10 परसेंट और 15 परसेंट की जो सीमा लगाई गई है, जो मंत्री बन सकते हैं, उसका उल्लंघन करने का एक आप रास्ता निकाल रहे हैं।
जी।
बस सीधा सीधा वो तरीका है। इसके वजह से उन लोगों को उन चीज़ों से हटाया गया और उनके ऊपर आम आदमी पार्टी जब सत्ता में आई, दिल्ली में आई, तो इन्होंने भी ऐसा किया, जो कि काफ़ी लंबा केस चला उसके बाद। तो हम देखते हैं कि जो पोजीशन जो क्रिएट किया जा रहा है, जैसे आपने नेशनल एडवाइजरी काउंसिल की बात करी, सोनिया गांधी ने अपने सांसद से इस्तीफा दिया और जब इस्तीफा दे करके आई तो
जी। 2018 का मामला है आम आदमी पार्टी का, करीब 20 विधायक उसमें फंसे थे।
जी बिल्कुल बिल्कुल सत्ता उनकी जाने वाली भी थी उस विषय के ऊपर में। तो एक ए, एक एक और प्रोविज़न ये है कि आप कुछ ऑफिसेस को डिक्लेयर कर सकते हैं कि ये ऑफिस ऑफ प्रॉफिट नहीं होगा, अगर आ, अगर आपने उस लिस्ट में कर दिया जिसको हम कहते हैं एग्जेम्प्टेड लिस्ट।
जी।
तो जब आप देखेंगे कि जब सोनिया गांधी दोबारा चुन करके आई तो दोबारा वो नेशनल एडवाइजरी काउंसिल की चेयरपर्सन बनी, लेकिन तब तक जो है तब तक जो है उस पोस्ट को ऑफिस ऑफ प्रॉफिट के एग्जेम्प्टेड लिस्ट में डाल दिया गया था। तो उसके बाद भी बनी, लेकिन उसके बाद कोई फर्क नहीं पड़ा। जया बच्चन का जो आपने मामला बनाया कि उत्तर प्रदेश की जो फिल्म डेवलपमेंट कॉरपोरेशन की जब उनको चेयरपर्सन बना दी गई थी तो उनको कोई सैलरी अलग से नहीं मिल रहा था, लेकिन उनको सुविधाएं मिल रही थी, गाड़ियां मिल रही थी और जो भी स्टाफ मिलते हैं वो मिल रही थी, और उसके वजह से उनको राज्यसभा से इस्तीफा देना पड़ा, क्योंकि आप एक फ़ायदा ले रहे हैं। और इसका मूल जो मंत्र है मनोज जी, कि जो हमारी विधायिका है, जो हमारा एग्जीक्यूटिव है और जो लेजिस्लेचर है, हमारे लोकतंत्र में तीनों का सेपरेशन है।
जी।
तो उस सेपरेशन को बरकरार रखने के लिए हमने इस ऑफिस ऑफ प्रॉफिट का प्रोविज़न किया हुआ है।
जी बिल्कुल मनीष जी, OP Rawat जी, लेकिन मैं कुछ बातें आपसे समझना चाहता हूं क्योंकि अक्सर इसको लेकर सवाल उठता है। ये किसी एक राजनीतिक दल का मुद्दा नहीं है, किसी एक आ, नेता का मुद्दा नहीं है, किसी एक जनप्रतिनिधि का मुद्दा नहीं है। अलग अलग राज्यों में समय समय पर अलग अलग तस्वीर लाभ के पद की पद को लेकर दिखती रही है। इसमें अलग अलग सरकारों में अलग अलग विधायकों की भूमिका पर भी सवाल उठते रहे हैं। मैं आपसे ये समझना चाहता हूं कि कोई भी जनप्रतिनिधि एक साथ दो पदों पर नहीं रह सकता। एक तो बात धारा नौ ए में यह कही गई है। दूसरी बात है, दो पदों पर आर्थिक और अन्य प्रकार के व्यक्तिगत लाभ नहीं ले सकता। आ, दो पदों पर आर्थिक और अन्य प्रकार के व्यक्तिगत लाभ से क्या आ, मतलब है इसका?
देखिए, इसमें जो Chakshu Roy जी ने बहुत विस्तार से और बहुत अच्छी तरह से समझाया था, उसी को मैं थोड़ा सा आगे बढ़ाऊंगा कि एक ही व्यक्ति दो तरह के पदों पर बिल्कुल रह सकता है, किसी भी तरह की समस्या नहीं है।
जी। जी।
यदि एक पद इलेक्टेड है, दूसरा पद भी इलेक्टेड है और वो किसी भी तरह का उस उस गवर्नमेंट, राज्य सरकार या केंद्र सरकार के अधीन नहीं है, ना वो अपॉइंट करते हैं, ना वो आपको निकाल सकते हैं, ना वो आपकी किसी भी टर्म्स ऑफ सर्विस या टर्म्स ऑफ टेन्योर में परिवर्तन कर सकते हैं।
जी।
ऐसा अगर नहीं है तो वो रह सकते हैं।
जी।
और तीसरी चीज है, अगर वो एग्जेम्प्टेड लिस्ट में डाल दी गई है तो भी दो दो पदों पर आप रह सकते हैं। इस, इसमें फिर किसी तरह की कोई समस्या नहीं आती।
जी। आ, अगर कोई दोषी पाया जाता है लाभ के पद के तहत तो इसमें प्रावधान क्या है? कुछ कुछ दंड का प्रावधान है क्या?
इसमें प्रावधान यह है कि वो उसको एमएलए या एमपी जो भी वो है वो नहीं रह सकता है, और जब तक वो डिस्क्वालिफिकेशन का कारण उसके ऊपर है तब तक वो आगामी कोई चुनाव भी नहीं लड़ सकता है।
जी। Chakshu Roy जी, कई बार सवाल ये भी आता है कि कुछ बार ऐसे तर्क भी सुनने को मिले हैं, हेमंत सोरेन केस में भी सुनने में ऐसा आ रहा है कि निजी काम की बात भी आ जाती है कि अगर मेरा कोई कारोबार है पहले से है और उसका कोई कनेक्शन बाद में उभर के सामने आता है तो उसको कैसे जोड़ा जाए, उसको कैसे देखा जाएगा? क्या इसके पीछे राजनीति भी होती है?
जी मनोज जी, जो मनीष जी कह रहे थे, रावत जी कह रहे थे, देखिए उसमें ये बात उभर कर आती है कि जो लाभ का पद है वो लाभ किस तरह का हो।
जी।
तो जो हमारा संविधान और जो हमारा रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट है वो ये कहता है कि भाई वो जो लाभ की चीज़ें हैं वो किसी ना किसी तरह सरकार से जुड़ी होनी चाहिए, ठीक है।
जी।
तो जो नाइन ए है वो बात करता है कि भाई आपके पास कोई सरकारी कॉन्ट्रैक्ट है। जो टेन है रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट का, वो बात ये करता है कि भाई आप किसी सरकारी कंपनी में हैं जिसमें कि जो सरकार का शेयर है वो पचास पच्चीस प्रतिशत से ज़्यादा है। तो अगर जो आपका लाभ का पद है, जो आपके कॉन्ट्रैक्ट हैं वो सरकार से जुड़े हुए हैं, तब आपके ऊपर ये दंड होता है कि भाई आपकी सदस्यता को रद्द कर दिया जाता है।
अब बात आई कि सदस्यता रद्द कैसे होती है। तो सदस्यता ऐसे रद्द होती है कि भाई पहले कोई एक तो ये हो गया कि जब आप चुनाव लड़ रहे थे आपके पास सरकारी कॉन्ट्रैक्ट था तो किसी ने ऑब्जेक्शन उठाया कि भाई आपके पास सरकारी कॉन्ट्रैक्ट है तो आपके नॉमिनेशन को रोका जाए कि ना रोका जाए।
जी।
अगर आप चुन कर आ गए हैं तो क्या होगा, गवर्नर के पास एक अर्जी जाएगी, गवर्नर अपने आप से कुछ नहीं करेंगे, गवर्नर इलेक्शन कमीशन को कहेंगे और इलेक्शन कमीशन फिर सारे तर्क और वो सब देखेगा, वकीलों से बात करेगा दोनों पार्टियों के, और इलेक्शन कमीशन अपनी राय देगा गवर्नर को। उसके बाद गवर्नर के पास ऐसी कोई पावर नहीं है कि वो इलेक्शन कमीशन की राय को इग्नोर करे। जो इलेक्शन कमीशन की राय रहेगी गवर्नर को उसी राय पर काम करना पड़ेगा। अब बात आती है कि वो पद जो विधानसभा का जो पद है वो कब से रिक्त होता है, तो उस दिन से नहीं रिक्त होता जिस दिन गवर्नर अपना डिसीजन देते हैं या जिस दिन इलेक्शन कमीशन डिसीजन, वो उस दिन से रिक्त होता है जिस दिन आपने लाभ का पद पहली बार लिया था।
जी। Chakshu Roy जी, इसमें कोर्ट की भूमिका को आप कैसे देखते हो? कोई जया बच्चन का मामला हो या दूसरे नेताओं का मामला हो, सुप्रीम कोर्ट तक ये मामले गए हैं और कई बार सुप्रीम कोर्ट ने भी इस मामले में इंटरवीन किया है, इस मामले में दखल दिया है। आप कैसे देखते हैं?
जी, तो कोर्ट ने दो तीन तरह से इंटरवीन किया है। एक कोर्ट का इंटरवेंशन ये रहा है कि जो हमारा संविधान कहता है कि जब ये डिस्क्वालिफिकेशन होता है तो गवर्नर का डिसीजन फाइनल रहता है। तो पहला जो कोर्ट का इंटरवेंशन है वो इस बात पर है कि जो गवर्नर का डिसीजन है क्या उसकी कोई जुडिशियल रेमेडी है कि आप जाके उसको अपील कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। तो जहाँ तक मुझे याद आ रहा है सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि हाँ भाई जुडिशियल रेमेडी है, जो आ, जो गवर्नर का डिसीजन है वो उतना फाइनल नहीं है कि उसे चैलेंज ना किया जा सके, कुछ एक आध ग्राउंड है जिस पर चैलेंज किया जा सकता है। पहली चीज़ ये। दूसरी चीज़ ये है जिसमें कोर्ट का इंटरवेंशन आया है कि कोर्ट ने ये इंटरप्रेट किया है कि भाई लाभ का पद, कौन से पद लाभ के पद होंगे, कौन से पद लाभ के पद नहीं होंगे, कौन से कॉन्ट्रैक्ट नाइन ए के अंदर डिस्क्वालिफिकेशन के लिए आएंगे, कौन से नहीं आएंगे। और एक इसमें छोटी सी विधानसभाओं की और संसद की भी भूमिका है, और वो भूमिका यह है कि संसद में एक कमेटी है जिसको ऑफिस ऑफ प्रॉफिट कमेटी कहा जाता है, और जब भी कोई लाभ का पद जब किसी संसद सदस्य को किसी पद पर डाला जा रहा होता है तो इस कमेटी से पहले पूछा जाता है कि भाई क्या ये पद लाभ के पद के अंदर आएगा, अगर आएगा तो फिर हमें इस पर क्या करना चाहिए।
जी।
तो कमेटी कहती है भाई ये लाभ के पद पर आएगा, आप इस पर किसी संसद सदस्य की नियुक्ति नहीं कर सकते हैं। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि ध्यान में रखनी पड़ती हैं।
जी। OP Rawat जी, कई बार ये देखने में आया है कि ऑफिस ऑफ प्रॉफिट कानून में संशोधन भी राज्यों में कर दिया गया। आ, क्या इसको राष्ट्रीय स्तर पर कोई एक कानून है या राज्यों के हिसाब से इसमें फेरबदल किया जा सकता है?
दोनों दोनों तरफ व्यवस्था है।
जी।
केंद्र में जो केंद्र के अधीन पद हैं वो उनके बारे में एग्जेम्पशन लिस्ट में डालने का प्रावधान वो कर सकते हैं, और राज्य सरकारों के अधीन जो पद हैं उसके बारे में राज्य सरकारें प्रावधान कर सकती हैं।
जी। मनीष जी, आमतौर पे देखने में आता है कि राजनीतिक दल जो हैं उनकी सरकार जब होती है राज्यों में तो अपने विधायकों को संतुष्ट करने के लिए ऐसे पद क्रिएट कर देते हैं या ऐसे पदों पर बैठा देते हैं विधायक जी को। आ, आप कैसे देखते हैं जो राजनीति इसके पीछे होती है, कितनी मजबूरी राज्य सरकारों की होती है या राजनीतिक दलों की होती है?
निश्चित रूप से काफ़ी बड़ी मजबूरी होती है, इसलिए आप देखते हैं कई सारे बोर्ड होते हैं, जैसे केंद्र में खादी बोर्ड हो गया, राज्य सरकारों में भी काफ़ी सारे बोर्ड्स होते हैं, वहाँ पर एम एल एस को चेयरमैन बनाया जाता है। अभी हमने देखा है कर्नाटक में चुनाव होने वाला अगले साल, तो उसमें काफ़ी फेरबदल आएगा, फेरबदल करने की कोशिश की जा रही है, नए चेहरों को उसमें जगह दिया जाएगा ताकि जिनको मौका अब तक नहीं मिला है उनको मौका मिल जाए अगले एक साल तक के लिए। तो राजनीतिक पार्टियों को कहीं ना कहीं जो प्रेशर एम एल एस के तरफ से रहता है उसको संतुष्ट करने के लिए ये स्कोप वो देखते हैं कि ऐसे ऐसे जगहों पर ये वैसे एग्जेम्प्टेड लिस्ट में ये सारे होते हैं जहाँ पर उनको बनाया जाता है चेयरमैन या मेंबर बनाया जाता है, ताकि क्योंकि आप देखते हैं क्योंकि वो जनप्रतिनिधि हैं, चाहे एमपी हो चाहे एमएलए हैं, उनसे कई लोग मिलने आते हैं, उनके क्षेत्र से मिलने आते हैं, और क्षेत्र से जब लोग मिलने आते हैं तो वो निश्चित रूप से अपना कुछ काम वगैरह जो उनकी जो शिकायतें होती हैं या उनको कुछ उम्मीदें होती हैं वो लेकर के इन लोगों के पास आते हैं।
जी।
और इनको लगता है कि अगर हमारे पास कोई पोजीशन नहीं है, हमारे पास कोई पावर नहीं है, हम अगर सिर्फ एमएलए या एमपी हैं तो हम ज़्यादा कुछ कर नहीं पाएंगे। तो अगर ऐसा कुछ पोजीशन मिल जाए, किसी बोर्ड का, कॉरपोरेशन का चेयरमैन वो बन जाए, तो अपने लोगों का कुछ वो काम कर पाएंगे।
जी।
तो ऐसी मंशा देखी जाती है एमएलए और एमपी का, तभी वो लोग चाहते हैं कि हमें ये पोजीशंस मिल जाए।
जी। लाभ के पद के पीछे की जो राजनीति है उसे आप कैसे देखते हैं? क्योंकि इसको लेकर जिस तरह की राजनीति होती है वो भी खूब देश ने देखी है।
मनीष ने एक बड़ी अच्छी बात कही कि एम एल एज और एम पीज़ को अकोमोडेट करना होता है, सबके पॉलिटिकल एस्पिरेशन है। तो पहले क्या होता था कि पहले इन चीज़ों में दिक्कत नहीं आती थी, पहले कोई ऐसी सीमा नहीं थी कि जिसमें कि आप सिर्फ पाँच ही मंत्री बना सकते हैं या पंद्रह मंत्री बना सकते हैं या पचास ही मंत्री बना सकते हैं। जब संविधान में संशोधन हुआ तो संविधान के संशोधन में एक ही बात रखी गई कि एक सीमा तय करी गई कि भाई इससे ज़्यादा आप मंत्री नहीं बना पाएंगे।
जी।
नहीं तो पहले क्या था, था कि सरकार बनाने के लिए आप लोगों को एक लोभ देते थे कि भैया हमारी सरकार को आप सपोर्ट करिए, कोalition गवर्नमेंट बन रही है, आप मंत्री बन जाएंगे। तो इसको रोकने के लिए किया गया था। अब देखिए इसमें एक संसद की संयुक्त समिति बैठी थी एक बार 2007 या 2008 की बात है, और उस संयुक्त समिति का ये सुझाव था कि भाई लाभ के पद को डिफाइन कर दिया जाए कि क्या है लाभ का पद, ताकि लोगों को मालूम रहे आ, कि कौन सा पद लेना है, कौन सा पद नहीं लेना है, कोर्ट्स के लिए आसानी हो जाए कि भाई इसमें इंटरप्रिटेशन में हर बार लोग अपील में ना दौड़ के जाएं।
जी।
तो ये कुछ तकनीकी बातें हुई थी और मुझे मालूम है कि जब मुझे याद है कि जब मैं उस कमेटी की रिपोर्ट पढ़ रहा था तो उसमें काफ़ी बड़े बड़े संसद सदस्य थे, मेरे ख्याल से अरुण जेटली जी भी उस आ, कमेटी के सदस्य थे, बट वो अभी तक हुआ नहीं है।
जी। जी।
अभी तक भी थोड़ा सा एक ये मैं और मनीष थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे प्रोग्राम शुरू होने से पहले कि एक थोड़ा सा ग्रे एरिया रहता है कि कौन सा पद लाभ का पद है या कौन सा पद लाभ का पद नहीं है।
जी, जाहिर सी बात है राजनीति के चलते भी एक संतुलन बनाना पड़ता है कहीं ना कहीं, लेकिन लाभ के पद में जब कोई फंसता है तब तमाम तरह के सवाल उस पर उठते हैं, क्योंकि सवाल राजनीति का है। जो लाभ के पद के पीछे की राजनीति है वो भी कहीं ना कहीं अपना असर दिखाती है। खैर, आप तीनों ने इस कार्यक्रम में भाग लिया, चर्चा की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो आज हमारे इस कार्यक्रम में इतना ही, मुझे दीजिए आज्ञा, नमस्कार।